नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब के इस चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मैं इस चैनल के माध्यम से आपको आयुर्वेदिक उपचार और उनकी पहचान बताता हूं। तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेकर के आया हूं बहुत ही चमत्कारिक पौधा। जी हां दोस्तों, आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं, यह है छुईमुई का पौधा, जो कि सभी घरों में आसानी से मिल जाता है। पर बहुत से लोग इसके, इसको सिर्फ सौ वाला पौधा मानते हैं, इसके आयुर्वेदिक गुणों के बारे में नहीं जानते। तो आज हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। छुई मुई के नाम से मशहूर फूल का पौधा नाम से चंचल प्रतीत होता है। अंग्रेजी में इसे Mimosa Pudica कहते हैं और वनस्पतिक जगत में Mimosa Pudica के नाम से जाना जाता है। यह पौधा ज़्यादा नमी वाले स्थानों में पाया जाता है। इसके पौधे छोटे होते हैं और उनमें अनेक शाखाएं भी होती हैं। छुई मुई के पौधे में गुलाबी रंग के पौधे फूल होते हैं। यह सच है कि छुई मुई की पत्तियों को छूने से आपस में सुकड़ने लगती हैं। इसी के खूब, इसी खूबी के कारण इसे लाजवंती, लजौली, शर्मिली या छुईमुई भी कहते हैं। छुईमुई की पत्तियों और जड़ों में एंटीवायरल और एंटीफंगल गुण होते हैं, जिस कारण यह कई रोगों से लड़ने में सक्षम होती है। छुईमुई से आंखों के काले घेरे, शारीरिक कमजोरी, नकसीर, नपुंसकता, नेत्र रोग, मधुमेह रोग, टांसिल्स, पेट के कीड़े, कब्ज, फोड़े, गैस, बवासीर जैसी अन्य बीमारियों में भी इसका उपचार किया जाता है दोस्तों। तो वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तों, इन उपचारों को कैसे इस्तेमाल करना है, इन पत्तियों को इन उपचारों में। तो चलिए जानते हैं छुईमुई या लाजवंती के फायदे। तो पहला आता है मधुमेह रोग। मधुमेह रोग में शुगर के रोगियों को लाजवंती का काढ़ा पिलाने से बहुत आराम मिलता है। काढ़ा बनाने के लिए छुईमुई की 100 ग्राम पत्तियों को 300 मिली पानी में डालकर काढ़ा बना लें, फिर मधुमेह के रोगी को पिला दें। इससे मधुमेह में बहुत आराम मिलता है। दूसरा आता है दूसरा है दोस्तों नपुंसकता और कमजोरी को। जी हाँ दोस्तों, नपुंसकता और कमजोरी दोनों को ये दूर करती है। चार इलायची, चार ग्राम छुईमुई के पौधे की जड़, चार ग्राम सेमल की छाल को पीसकर एक गिलास दूध में मिला करके हर रोज रात को सोने से पहले पीने से नपुंसकता की परेशानी में आराम मिलता है। हर रोज रात को सोने से पहले छुईमुई के तीन ग्राम बीजों का चूर्ण बना करके दूध के साथ लेने से शारीरिक कमजोरी भी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, यह घाव घाव को भी ठीक करता है। किसी भी तरह का जख्म या घाव हो तो लाजवंती की जड़ का चूर्ण दिन में तीन बार गुनगुने पानी के साथ लेने से जख्म जल्दी ठीक भी हो जाता है। टांसिल्स में भी आप इसका उपचार कर सकते हैं। टांसिल्स में कैसे करना है? टांसिल्स की समस्या हो तो छुमी की पत्तियों को पीस करके दिन में दो बार गले पर लगाने से टांसिल्स के दर्द में तुरंत आराम मिल जाता है। लाजवंती के इन्हीं गुणों के कारण यह बहुत लोकप्रिय है। टांसिल्स होने पर इसकी पत्तियों को पीस करके गले पर लगाने से जल्द आराम मिलता है। हर रोज दो बार ऐसा करने से टांसिल्स ठीक भी हो जाते हैं। बवासीर में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। छुई हाजमा दुरुस्त कर कब्ज दूर करती है। लाजवंती की जड़ और पत्तों का चूर्ण बना करके दूध में मिला करके दिन में दो बार लेने से बवासीर का रोग भी पूरी तरीके से ठीक हो जाता है दोस्तों।
खांसी में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। खांसी हो तो छुमी के पौधे की जड़ के टुकड़े की माला बना करके गले में पहन लेने से खांसी में आराम मिलता है। इसकी जड़ को पीस करके शहद में मिला करके चाटने से, इसकी जड़ को वैसे ही चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। इसकी पत्तियों को चबाने से गले के दर्द में आराम भी मिल जाता है। स्तनों का ढीलापन, जी हाँ दोस्तों, लाजवंती और अश्वगंधा की जड़ों की समान मात्रा में लेप तैयार करके ढीले स्तनों पर हल्के हल्के हाथों से मालिश करें तो स्तनों का ढीलापन भी दूर हो जाता है। स्तन में गांठ या कैंसर की हो तो जड़ तो इसकी जड़ और इसके अश्वगंधा की जड़ घिस करके लगाने से बहुत जल्दी कैंसर में भी आराम मिल जाता है। दस्त में भी लाभकारी है। छुई मुई की जड़ों का चूर्ण बना करके इसे दही के साथ मिला करके खाने से खूनी दस्त जल्दी बंद हो जाते हैं। जड़ों से तैयार काढ़ा भी दस्त को रोकने में कारगर होता है। त्वचा संक्रमण में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। त्वचा संक्रमण में छुई की पत्ती और जड़ें में एंटी माइक्रोबियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल गुण होते हैं जो त्वचा संक्रमण होने पर लाभ देते हैं। इसकी पत्तियों के रस को दिन में तीन से चार बार त्वचा पर लगाने से आराम मिल जाता है। सर्पदंश में भी यह लाभकारी। लाजवंती की जड़ का काढ़ा बना करके शरीर के उस हिस्से पर जहां सांप ने काटा है वहां पर उस लेप को लगाने से जहर का असर कम हो जाता है। कई लोग सर्पदंश होने पर रोगी को इसके रस पीने का भी सुझाव करते हैं। किडनी में संक्रमण हो जाने पर भी यह कारगर है। किडनी में अगर संक्रमण हो जाए तो लाजवंती के पूरे पौधे जैसे कि फूल, पत्ते, छाल, बीज और जड़ को पूरा सुखा करके 400 ग्राम पानी में उबालें और जब यह एक चौथाई रह जाए तो सवेरे खाली पेट आप इसको पी लें। इससे किडनी का संक्रमण भी दूर होने में मदद मिलती है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों में यह समस्या रहती है कि उनको पेशाब भी बहुत ज़्यादा आता है, तो उसके लिए भी छुई के पत्तों को आप पानी में पीस करके नाभि के निचले हिस्से पर इसका लेप लगाएं तो पेशाब अधिक आना भी बंद हो जाता है और पत्तियों के रस को चार चम्मच दिन में बार बार लेने से भी आपको आराम मिलता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही मैं आयुर्वेदिक एवं घरेलू उपचार से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से देता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।